नमस्कार, मैं हूं जूली, आप इस वक्त देख रहे हैं The India Top. अब बिहार में बिजली की चोरी नहीं होगी। दरअसल बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने स्मार्ट प्रीपेड बिजली मीटर योजना को लेकर के एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि साल 2025 तक हर एक घर में स्मार्ट प्रीपेड बिजली मीटर लगा दिया जाएगा। इसे लेकर के ऊर्जा विभाग के अधिकारी जो है वो लगातार अपना काम कर रहे हैं और साथ ही इस प्रोजेक्ट में पैसों की कमी को कोई बाधा नहीं बनने दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि जिस तरीके से काम चल रहा है उसके मुताबिक साल 2025 तक हर घर में स्मार्ट प्रीपेड बिजली मीटर लगाने का जो लक्ष्य है उसे पूरा कर लिया जाएगा। इससे न सिर्फ उपभोक्ताओं को फायदा होगा बल्कि जो गलत बिलिंग की समस्या होती है वो भी दूर हो जाएगी। इसके साथ ही जो राज्य में बिजली की चोरी होती है उस पर भी रोक लगेगी। दरअसल पटना में बुधवार को आयोजित एक कार्यक्रम में Nitish Kumar ने ऊर्जा प्रक्षेत्र के तीन हजार चार सौ बावन करोड़ रुपए की अलग-अलग योजनाओं का उद्घाटन, लोकार्पण और शिलान्यास किया। इसके साथ ही बारह हजार छह सौ सत्तावन करोड़ रुपए की लागत से स्मार्ट प्रीपेड बिजली मीटर की राज्यव्यापी योजना का क्रियान्वयन की शुरुआत भी की। इस अवसर पर अपने संबोधन में Nitish Kumar ने कहा कि प्रदेश में बिजली के क्षेत्र में काफी काम हो रहा है। पहले बिहार में बिजली की क्या स्थिति थी? 2005 में मात्र 700 मेगावाट की बिजली की आपूर्ति होती थी। आज ये बढ़कर के 6627 मेगावाट हो गई है। 6627 मेगावाट बिजली की खपत राज्य में हो रही है। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश में प्रीपेड स्मार्ट बिजली मीटर लगाने के चल रहे कार्य के लिए धन की कोई कमी नहीं है। ऊर्जा विभाग के अधिकारी अपना काम कर रहे हैं और इस परियोजना को March 2025 तक पूरा कर लिया जाएगा। उन्होंने कहा, सभी घरों में प्रीपेड स्मार्ट मीटर लगाने से न सिर्फ उपभोक्ताओं को सुविधा होगी बल्कि गलत बिलिंग की समस्या भी दूर हो जाएगी। साथ ही इससे राज्य में बिजली कंपनियों के राजस्व में भी इजाफा होगा। उन्होंने कहा, हमने हर घर बिजली पहुंचा दी है। हर घर तक बिजली पहुंचाने का लक्ष्य दिसंबर 2018 तक निर्धारित किया गया था, जिसे दो महीने पहले अक्टूबर 2018 में ही पूरा कर लिया गया। मुख्यमंत्री ने कहा कि पावर प्लांट से लोगों के घर तक बिजली पहुंचाने के लिए कई चरणों में काम करना पड़ता है, जिसे ऊर्जा विभाग बेहतर ढंग से क्रियान्वित कर रहा है। उन्होंने कहा कि बिहार पहला राज्य है जहां सभी शहरी और ग्रामीण क्षेत्र के 19 किलोवाट भार क्षमता तक के विद्युत कनेक्शन सुविधा ऐप के माध्यम से लोगों को ऑनलाइन बिजली का कनेक्शन दिया जा रहा है। इसके साथ ही मुख्यमंत्री ने कहा कि सौर ऊर्जा के क्षेत्र में काफी काम हो रहे हैं। 200 मेगावाट का सौर ऊर्जा संयंत्र बिहार में लगने जा रहा है। जमुई और बांका में 100-100 मेगावाट का सौर ऊर्जा संयंत्र पर काम शुरू होगा। सतजल जल विद्युत निगम लिमिटेड संयंत्र लगाने जा रहा है। इस पर 1000 करोड़ रुपए की राशि खर्च की जाएगी। Nitish Kumar ने कहा कि देश में बिहार ऐसा पहला राज्य है जहां स्मार्ट प्रीपेड बिजली मीटर लगाया जा रहा है।
2019 से बिहार में Smart Pre-paid Meter लगाना शुरू हो चुका है और 2025 में मार्च तक हर घर में स्मार्ट प्रीपेड बिजली मीटर लगाने के लक्ष्य को पूरा कर लिया जाएगा और इस प्रोजेक्ट में पैसे की कमी को कोई भी बाधा नहीं बनने दिया जाएगा और इसे लेकर के ऊर्जा विभाग के जो अधिकारी हैं वो लगातार काम कर रहे हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। इसी तरीके की तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए The India Top के साथ। धन्यवाद।